हेलो दोस्तों, welcome to our channel webtech classes. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एम एस excel के कुछ यूज़फुल, कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूले के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि काफ़ी बार एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं, चाहे वो बीसीसी एग्ज़ाम हो या सीसीसी एग्ज़ाम हो या कंप्यूटर कोर्स के कोई भी एग्ज़ाम हो, आपको ये फार्मूला ज़रूर आता ही आता है और ये फार्मूला दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो देखिए, मैंने आपके सामने कुछ यहाँ पर फार्मूला लिखा हुआ है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। टोटल 11 फार्मूला है जिसको आज हम लोग आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन दोस्तों सबसे पहले हम लोग को ये जानना होगा कि एम एस excel होता क्या है। अगर जो नहीं जानते हैं, मैं उनके बारे में थोड़ा सा मैं इस पर डिस्कस कर लेता हूँ कि एम एस excel होता क्या है। दोस्तों M S Excel Microsoft company द्वारा बनाया गया एक स्प्रेडशीट प्रोग्राम है जिसका पूरा नाम है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस excel. दोस्तों ये एप्लीकेशन की मदद से आप बड़ी से बड़ी कैलकुलेशन तुरंत कर सकते हैं। ये एप्लीकेशन आपका काफ़ी समय बचाता है। दोस्तों अगर आपको एक ऑफिशियल जॉब करनी है, जैसे डाटा एंट्री ऑपरेटर जैसी जॉब, तो आपको एम एस excel की नॉलेज होनी बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं एक एक फार्मूले के बारे में। सबसे पहला जो हमारा फार्मूला है वो है सम का। सम का जो फार्मूला यूज़ किया जाता है वो दोस्तों ऐड करने के लिए किया जाता है। मान लीजिए कोई भी नंबर्स को आपको ऐड करना है तो इसके लिए सम फार्मूला यूज़ करेंगे। तो चलिए मैं सेल्स में कुछ नंबर लिख लेता हूँ। चलिए दोस्तों मैंने कुछ नंबर्स लिख लिया, मैंने लगभग तीन सेल में तीन नंबर्स लिख लिए हैं, ठीक है। अब इसमें मैं क्या करूँगा, इसे मुझे इन तीनों को जोड़ना है तो मुझे जो फार्मूला यहाँ अप्लाई करना पड़ेगा वो है इक्वल टू, इसके बाद आपको टाइप करना है एस यू एम सम, इसके बाद आपको ब्रैकेट को ओपन करना है। अब दोस्तों आपको देखना है कि ये जो आपने पहला नंबर लिखा है वो किस सेल में है। तो जैसे इस सेल पर आप क्लिक करेंगे आपका यहाँ पर सेल सेलेक्ट हो जाएगा। देखिए ये जो सेल का नाम है वो है ई फोर, ठीक है। ई फोर कैसे, जैसे देखिए आपका ये जो कॉलम है वो ई है और जो आपका रो है वो है फोर, इसीलिए यहाँ पर ई फोर ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद आपको साइन देना है सेमी कॉलन का, ठीक है। सेमी कॉलन का साइन देने के बाद आपको मैं थोड़ा सा जूम करके भी दिखा देता हूँ जिससे आपको आसानी होगी देखने में, आप देख लीजिए, ठीक है। Equal to sum E four, इसके बाद सेमी कॉलम, और इसके बाद आपको जहाँ से जहाँ तक दोस्तों नंबर आपको जोड़ना है, जैसे देखिए आपका जो लास्ट नंबर है वो है 69, तो देखिए ये ऑटोमेटिक जी फोर जो सेल का नाम है वो डिटेक्ट कर लेगा, ठीक है। इसके बाद आपको ब्रैकेट को ऑफ कर देना है और आपको इंटर प्रेस कर देना है। तो आप देखेंगे दोस्तों आपका जो नंबर है 45, 48, एट सिक्सटी नाइन वो नंबर आपका यहाँ पर ऐड हो चुका है 162। तो इस तरह करके आप सम का फॉर्मूला निकाल सकते हैं। तो दोस्तों ऑफिस में या कंपनी में क्या होता है, कई सारे बहुत लंबे लंबे कैलकुलेशन दिए हुए रहते हैं जिनको आपको ऐड करना रहता है, वहाँ पर ये फॉर्मूला बहुत काम आएगा, बहुत ही यूजफुल फॉर्मूला है। तो ये था दोस्तों हमारा पहला फॉर्मूला सम का। अब चलिए दोस्तों हम लोग देखते हैं नेक्स्ट एवरेज का फॉर्मूला। तो दोस्तों एवरेज निकालने के लिए भी हम लोग इसी नंबर्स का यूज़ कर लेते हैं। एवरेज निकालने का जो हमारा फॉर्मूला है वो है equal to A V E R A G E average. इसके बाद आपको ब्रैकेट को ऑन करना है और आपको दोस्तों जहाँ से जहाँ तक एवरेज निकालना है जिस जिस नंबर का, उसको आपको सेलेक्ट कर लेना। देखिए मैं इस नंबर को सेलेक्ट कर लेता हूँ 45, देखिए यहाँ ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो गया। इसके बाद आपको सेमी कॉलन का सिंबल देना है, ठीक है। और इसके बाद मैं इस सेल को भी सिलेक्ट कर लेता हूँ जिसमें हमारा नंबर्स लिखा हुआ है 162, ठीक है। तो इसे भी इसने सेलेक्ट कर लिया। अब देखिए दोस्तों ये ऑटोमेटिक यहाँ से लेकर यहाँ तक सेलेक्ट कर लिया है कि इनको यहाँ तक एवरेज हमें निकालना है। अब चलिए मैं ब्रैकेट को क्लोज कर लेता हूँ और सिंपली आपको कीबोर्ड से एंटर प्रेस कर देना है। तो देखिए दोस्तों आपका एवरेज निकल के तुरंत आ गया, ठीक है। तो मिनटों में आपका काम हो जाता है। अगर आप बड़े-बड़े नंबर्स को यूज़ कर रहे हैं तब तो और जल्दी आपका काम होगा, ठीक है, क्योंकि एक साथ अगर आप पेपर और पेन लेके बैठेंगे तो काफ़ी समय लग जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं हमारा एवरेज का फॉर्मूला इस तरह आप निकाल सकते हैं। फॉर्मूला दोस्तों आप अपने कॉपी में नोट करते जाइए, ठीक है। तो एक एक करके मैं डिस्कस करते जा रहा हूँ। तो ये दोस्तों हमारा हो गया एवरेज का। अब चलिए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट फॉर्मूला की तरफ। अब दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट फॉर्मूला है वो है मिनिमम का। आपको नंबर्स में से जो मिनिमम नंबर्स को अगर निकालना हो तो इसके लिए आपको जो फॉर्मूला लगाना होगा वो मिनिमम का फॉर्मूला लगाना होगा। चलिए देखते हैं कैसे हम लोग मिनिमम नंबर का पता लगाएंगे। तो सबसे पहले मैं इसको, इस नंबर्स को हटा देता हूँ और कुछ नया नंबर्स को लिख लेता हूँ। चलिए मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ फाइव। चलिए दोस्तों अब मैंने कुछ यहाँ पर नंबर्स लिख लिया है। अब इन नंबर्स का अगर मुझे मिनिमम पता लगाना है तो मैं यहाँ पर सेल में यहाँ पर टाइप करूँगा equal to M I N, इसके बाद ब्रैकेट आपको ओपन करना है और आपको सेल को सिलेक्ट करना है कि आपको जहाँ से जहाँ तक का मिनिमम निकालना हो। तो चलिए मैं सबसे पहला हमारा सेल जो है उसमें फाइव है तो मैंने फाइव को सेलेक्ट कर लिया। यहाँ पर देखिए ऑटोमेटिक सेल का नाम डिटेक्ट हो गया एफ फाइव। और इसके बाद अब हमें टाइप करना है सेमी कॉलन का सिंबल और इसके बाद जो हमारा लास्ट सेल है उसको सेलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब देखिए ये पूरा को सेलेक्ट हो गया एक बार, ठीक है, कि इतने नंबर्स में हमारा मिनिमम नंबर्स को निकालना है। अब इसके बाद अब हम लोग यहाँ पर ब्रैकेट को क्लोज कर देंगे। ओके दोस्तों, इसके बाद अब हम लोग को क्या करना है, एंटर प्रेस कर देना और देखिए हमारा जो मिनिमम नंबर है वो निकल के आ चुका है। तो इन नंबर से हमारा जो सबसे छोटा नंबर है वो है टू, तो देखिए आपका यहाँ पर टू आंसर आ चुका है। अब चलिए दोस्तों, अब देखते हैं नेक्स्ट फार्मूला। नेक्स्ट फार्मूला जो दोस्तों हमारा है वो है मैक्सिमम का। अब दोस्तों हमें मैक्सिमम निकालना है, ठीक है, सबसे बड़ा नंबर इनमें से कौन सा है, तो इसके लिए आपको फार्मूला पर यहाँ अप्लाई करना। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। इक्वल टू, इसके बाद एम ए एक्स लिखना है और इसके बाद ब्रैकेट ओपन करना है और उसी तरह आपको सेल को सेलेक्ट कर लेना है, सेमी कॉलन का सिंबल देना है, इसके बाद आपको लास्ट सेल को भी सेलेक्ट कर लेना है और ब्रैकेट को क्लोज कर देना है। आप देख लीजिए दोस्तों एक बार फॉर्मूला, ठीक है, equal to max F five cell का नाम, ठीक है, और सेमी कॉलन और फिर सेल का नाम एफ एट और ब्रैकेट को क्लोज कर देना है और सिंपली आपको इंटर प्रेस कर देना है। अब देखिए दोस्तों हमारा जो मैक्सिमम नंबर है वो इन नंबर्स में सबसे बड़ा नंबर है 78, तो वो हमारा यहाँ पर आंसर आ चुका है। अब जो दोस्तों हमारा नेक्स्ट फार्मूला है वो है काउंट। पहले हम लोग काउंट के बारे में समझ लेते हैं कि काउंट फंक्शन का यूज हम लोग क्यों करते हैं। काउंट फंक्शन किसी डाटा में मौजूद उन सभी सेल को गिनने का कार्य करता है जिनमें नंबर्स लिखे होते हैं। दोस्तों आप देख रहे हैं कि जिनमें जो भी सेल्स में नंबर्स लिखे हुए हैं सिर्फ उनको ये काउंट करेगा कि टोटल हमारे कितने नंबर्स सेल में लिखे हुए हैं। उसके बाद अगर मान लीजिए कोई भी टेक्स्ट ब्लैंक है तो उसको ये काउंट नहीं करेगा, या मान लीजिए किसी सेल में अल्फ़ाबेटिक या लेटर्स कुछ भी लिखे हुए हैं या कोई वर्ड्स लिखे हुए हैं तो उसको भी ये काउंट नहीं करेगा। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिकल के द्वारा दिखाता हूँ कि किस तरह इसे यूज़ करना है काउंट फंक्शन को। काउंट फंक्शन यूज़ करने के लिए सबसे पहले इस सेल को हम लोग डिलीट कर लेते हैं और आपको टाइप करना है equal to C O U N T count. इसके बाद आपको ब्रैकेट ओपन करना है, इसके बाद आपको सेल को सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है, हमारा एफ फाइव सेल है, और इसके बाद आपको सेमी कॉलन का साइन देना है और जहाँ से जहाँ तक आपको करना है उस सेल को आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो देखिए हमने एफ फाइव से लेकर एफ एट तक सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको ब्रैकेट को क्लोज करना है और आपको इंटर प्रेस कर देना है। अब देखिए दोस्तों हमारा जो रिजल्ट आया है वो है आया है फोर, ठीक है। तो हमने हमारे पास जो हमने नंबर्स लिखे हुए टोटल फोर सेल में लिखे हुए हैं। अगर मैं इनमें से कोई एक सेल से अगर नंबर को डिलीट कर देता हूँ तो देखिए अब हमारा यहाँ पर कितना हो जाएगा। देखिए दोस्तों अब हमारा ये थ्री हो गया, क्योंकि हमने जो सेल में जो नंबर्स लिखे हुए हैं वो ओनली थ्री सेल में ही नंबर लिखे हुए हैं। अगर मैं यहाँ पर कोई नंबर्स मान लीजिए जैसे मैंने यहाँ कोई नंबर लिख लिया, अब मैं इस नंबर को डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर कुछ अपना नाम लिख लेता हूँ। देखिए मैंने अपना नाम लिख लिया। अब देखिए ये इसको कैलकुलेट नहीं करेगा, ये देखिए दोस्तों अभी भी ये थ्री बता रहा है, क्योंकि हमारे जो सेल टोटल नंबर लिखे हुए हैं वन, टू और थ्री, जिनको हमने सेलेक्ट किया हुआ है, और एक जो सेल में है उसमें हमने अपना नाम लिख लिया तो उसको इसने कैलकुलेट नहीं किया। तो काउंट फंक्शन जो यूज़ किया जाता है वो इसी के लिए यूज़ किया जाता है। तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा काउंट फंक्शन के बारे में। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब दोस्तों हमारा जो नेक्स्ट फॉर्मूला है वो है काउंटा, ठीक है। अभी हमने काउंट किया था, अब जो नेक्स्ट है वो उसका नाम है काउंटा। चलिए अब देखते हैं इस फंक्शन को हम लोग कैसे यूज़ करेंगे। पहले इसके बारे में समझ लेते हैं कि काउंटा का यूज़ जो फंक्शन है उसको यूज़ क्यों किया जाता है। तो दोस्तों काउंटा फंक्शन किसी जो डाटा रेंज जो भी आपने डाटा बनाया हुआ है उस सेल में जो ब्लैंक सेल होंगे खाली उसको छोड़ देगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ नंबर्स लिखे हुए हैं, इनमें से कोई एक सेल अगर मान लीजिए ब्लैंक है, ठीक है। जैसे देखिए मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू ही बता देता हूँ। जैसे देखिए मैंने एक सेल को ब्लैंक कर दिया है ना, और इसके बाद अब हमें यहाँ पर फॉर्मूला मैं चलाता हूँ काउंटा का। तो देखिए मैं इसे हटाया, मैंने साइन दिया इक्वल टू, इसके बाद ब्रैकेट ऑन, सॉरी काउंटा पहले लिखना होगा, C O U N T A COUNTA, इसके बाद ब्रैकेट ऑन करना है आपको, ठीक है। और इसके बाद यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर लेना है सेल को, तो एफ फाइव हो गया, उसके बाद सेमी कॉलन, और इसके बाद जहाँ से जहाँ तक सेल आपको सेलेक्ट करना है एफ एट, और ब्रैकेट को क्लोज कर देना है। इसके बाद आपको इंटर प्रेस कर देना है। अब दोस्तों आप देखिए यहाँ पर जो आंसर हमारा बता रहा है वो है थ्री, ठीक है। तो ये सिर्फ क्या करता है, जो ब्लैंक सेल है उसको छोड़ के सारे को गिन लेता है, चाहे अगर कि कोई भी अगर आ, मतलब ब्लैंक सिर्फ नहीं होना चाहिए, बाकी अगर कोई नंबर्स लिखे हुए हैं या कोई नाम लिखा हुआ है या वर्ड है, लेटर है, सिंबल है, उन सबको ये काउंट कर लेगा। तो काउंटा फंक्शन का जो यूज़ है वो उसी चीज़ के लिए किया जाता है, क्योंकि वो ब्लैंक सेल को छोड़ के सारे सेल को वो कैलकुलेट कर ले या गिन ले, ठीक है। तो आपको इसको समझ में आ गया हो कि काउंटा फंक्शन का यूज कहाँ करते हैं। अब चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब दोस्तों हमारा जो अगला फॉर्मूला है वो है काउंट ब्लैंक। दोस्तों इस फॉर्मूला की मदद से आप ब्लैंक सेल को गिन सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे। जैसे मान लीजिए दोस्तों यहाँ पर हमने डाटा लिखा हुआ है, फाइव लिखा हुआ है, फिर यहाँ हम लोग सेल को ब्लैंक छोड़ देते हैं, ठीक है। यहाँ पर हमने अपना नंबर्स या लेटर्स जो भी आप चाहें, यहाँ एक सिंबल भी मैं लिख देता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर एक सिंबल डाल दिया, ठीक है। अब दोस्तों हमें ब्लैंक सेल को कैलकुलेट करना है कि टोटल ब्लैंक सेल कितने हैं, तो इसके लिए हमें फॉर्मूला यहाँ टाइप करना होगा इक्वल टू, इसके बाद C O U N T count, B L A N K count blank. इसके बाद हमें ब्रैकेट को ओपन कर देना है और ब्रैकेट ओपन करने के बाद हमें सेल को सिलेक्ट कर लेना है एफ फाइव, ठीक है, और सेमी कॉलन का सिंबल देना है। इसके बाद जहाँ तक हमें रेंज लेना है उस डाटा को सिलेक्ट कर लेना है कि जहाँ तक हम ब्लैंक सेल को कैलकुलेट करना चाहते हैं। तो देखिए हमने एफ फाइव से लेकर एफ नाइन तक यहाँ पर कैलकुलेट कर लिया है, ठीक है। उसके बाद हमें ब्रैकेट को क्लोज कर देना है और सिंपल इंटर प्रेस कर देना है। अब दोस्तों देखिए हमारे सामने रिजल्ट आ चुका है COUNTBLANK का कि हमारे जो ब्लैंक सेल है वो एक सेल हमारा खाली है, ठीक है। तो इस फॉर्मूला की मदद से आप सेल जो खाली रह गया, जो ब्लैंक रह गया, उसको आप कैलकुलेट कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों मैं इसमें से कोई एक और डिलीट कर देता हूँ। जैसे देखिए दोस्तों मैंने यहाँ इसको डिलीट कर दिया। तो उसके बाद अब हम लोग देखते हैं, देखिए अब हमारा यहाँ बता रहा है कि इस सेल से लेकर और लास्ट सेल तक हमारा जो टोटल ब्लैंक सेल है वो है टू, ठीक है। तो इसकी मदद से आप आसानी से ब्लैंक सेल का पता लगा सकते हैं। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट। अब दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट फॉर्मूला है वो है कॉन्काटेनेट, ठीक है। इस फॉर्मूला की मदद से दोस्तों आप दो नाम को या तीन नाम को एक साथ आप जोड़ सकते हैं। चलिए मैं आपको थोड़ा एग्जाम्पल के थ्रू दिखाता हूँ। सबसे पहले मैं इसे डिलीट कर लेता हूँ और रिफ्रेश कर लेता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर डिलीट कर लिया, ठीक है। अब देखिए मैं एक सेल में, यहाँ पर एक सेल में मैं अपना नाम लिखता हूँ। जैसे देखिए मैंने लिखा विनय, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कुमार, ठीक है दोस्तों। अब देखिए मैंने एक सेल में विनय लिखा है और दूसरे सेल में कुमार लिखा है। अब मुझे इन नाम को एक साथ अगर जोड़ना है तो इन नाम को जोड़ने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कॉन्काटेनेट का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। तो चलिए मैं यहाँ पर फॉर्मूला लगाता हूँ। सबसे पहले मैं इस नंबर को डिलीट कर लेता हूँ और equal to, sorry equal to, इसके बाद कौन का T E N A T E. दोस्तों ध्यान रखेंगे, स्पेलिंग का जरूर ध्यान रखेंगे क्योंकि आपका एक स्पेलिंग छूटा तो आपका फॉर्मूला काम नहीं करेगा। चलिए अब ब्रैकेट को ओपन कर लेना है। अब देखिए दोस्तों हमें सेल को सिलेक्ट करना है। जैसे हमारा सेल ये ई है और जो रो है वो सिक्स है। देखिए मैं इस पर करूँगा तो ई सिक्स आ गया। अब आपको यहाँ दोस्तों जो सिंबल देना है वो है कॉमा का, ठीक है। और इसके बाद आपका जो दूसरा सेल है उसको भी आपको इसी तरह सेलेक्ट कर लेना है। तो दूसरा सेल का आपका जो नाम है एफ सिक्स, ठीक है। और इसके बाद आपको ब्रैकेट को क्लोज कर देना है और सिंपली आपको एंटर प्रेस कर देना है। तो देखिए दोस्तों अब आपका जो नाम है हमारा Vinay Kumar वो एक जगह पर आ गया है, ठीक है। तो अगर मैं यहाँ पर कुछ और नाम को जोड़ दूँ, जैसे कि मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एच R M A. जैसे देखिए दोस्तों मैंने लिख दिया एक सेल में विनय, दूसरे सेल में कुमार और तीसरे सेल में शर्मा, ठीक है। तो अब हमें यहाँ पर जो फॉर्मूला है उसको यहाँ पर चेंज करना पड़ेगा। तो देखिए मैं लगाता हूँ equal to con K T E N A T E, ठीक है। इसके बाद मैं ब्रैकेट ओपन करता हूँ और सेल को मैंने सेलेक्ट किया। इसके बाद हमें कॉमा लगाना है। इसके बाद हमें दूसरे सेल को भी सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद फिर से हमें कॉमा लगाना है। उसके बाद हमें तीसरे सेल को भी सेलेक्ट करना पड़ेगा। इसके बाद हमें ब्रैकेट क्लोज कर देना और सिंपली हमें एंटर प्रेस कर देना। तो देखिए दोस्तों हमारा जो नाम है वो एक जैसा लिखा गया है, Vinay Kumar शर्मा, ठीक है। तो इसकी मदद से आप अपने टेक्स्ट को, कोई भी टेक्स्ट को आप जोड़ सकते हैं, सिर्फ नाम ही नहीं, कोई भी आप टेक्स्ट को जोड़ना चाहें तो इस फॉर्मूला की मदद से आप जोड़ सकते हैं। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट। तो हमारा अगला फॉर्मूला है वो है इफ़ का। इफ़ का जो फंक्शन है उसका जो हम लोग यूज़ करते हैं दोस्तों, कंडीशन लगाने के लिए उसका इस फॉर्मूले का हम लोग यूज़ करते हैं। तो चलिए मैं आपको एक डाटा के अनुसार आपको समझाता हूँ। मैंने एक डाटा यहाँ पर देखिए आपने बना लिया है हमने, ठीक है। मैंने यहाँ पर एक रिजल्ट बनाया है, कुछ पाँच या छः बच्चों का एक रिजल्ट बना लिया है, जिसमें मैंने नाम, उनका सब्जेक्ट और उसमें कितने कितने मार्क्स आए हैं उनको मैंने यहाँ पर लिख लिया है। और दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने उन सब का सम भी यहाँ पर निकाल लिया। जो मैंने फर्स्ट में सम का फॉर्मूला बताया था उसी सम के फॉर्मूले से हिसाब से मैंने उसका जोड़ भी निकाल लिया है। अब दोस्तों हमें इनका ग्रेड निकालना है कि अगर इनका जो रिजल्ट आया है उनका कौन सा ग्रेड आएगा इस रिजल्ट के अनुसार। A grade, B grade, C grade आपने देखा होगा इस तरह के भी रिजल्ट आते हैं। तो इसके लिए हमें if function का यूज़ करना होगा। तो चलिए देखते हैं कैसे हम लोग if function का यूज़ करेंगे। इसके लिए हमें टाइप करना है इक्वल टू इफ़, इसके बाद हमें ब्रैकेट को ऑन करना है। अब देखिए हमें इस इन सब का ग्रेड निकालना है, इन सबको ग्रेड में कन्वर्ट करना है। तो हम सेल को सेलेक्ट कर लेते हैं। देखिए सेल का नाम है एफ टू, ठीक है। इसके बाद हम लोग देंगे ग्रेटर देन का साइन, मतलब एफ टू बड़ा है, ठीक है। इसके बाद इक्वल का साइन देंगे और एक नंबर हम लोग कंडीशन लगाते हैं। जैसे मान लीजिए हमने यहाँ पर लिखा ट्वेंटी, ठीक है। तो हमने क्या लिखा, इक्वल टू इफ़, उसके बाद ब्रैकेट ऑन एफ टू और बड़ा ग्रेटर देन का साइन दिया इक्वल टू ट्वेंटी, ठीक है। इसके बाद जिनका भी एफ टू है और उनका अगर ट्वेंटी से बड़ा है या ट्वेंटी के बराबर है तो उनका जो हमारा रिजल्ट आना चाहिए, चलिए कॉमा लगाइए, इसके बाद डबल क्वाट्स और उनका जो ग्रेड आना चाहिए वो आना चाहिए ए, ठीक है। इसके बाद डबल क्वाट से इसे बंद कर दीजिए, ठीक है दोस्तों। तो हमने एक कंडीशन लगाया है कि जिनका भी ट्वेंटी या ट्वेंटी से बड़ा है, ठीक है, तो उनको कितना मिलना चाहिए, ए ग्रेड मिलना चाहिए। अब चलिए दोस्तों हम लोग दूसरा कंडीशन भी लगा लेते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर लिखना है कॉमा, इसके बाद फिर से आपको कंडीशन ऑन करना है इफ, उसके बाद आपको ब्रैकेट ऑन करना है और सेल हमारा वही रहेगा एफ टू। चलिए मैं एफ टू टाइप ही कर लेता हूँ। इसके बाद ग्रेटर देन, फिर इक्वल टू, और इसके बाद अब हम लोग नंबर थोड़ा कम लिख लेते हैं फिफ्टीन, ठीक है, और फिर आपको कॉमा लगा लेना। देखिए हमने क्या कंडीशन लगाया, एफ टू अगर बड़ा है या बराबर है फिफ्टीन के तो उसका जो रिजल्ट आना चाहिए, उसका रिजल्ट आना चाहिए बी ग्रेड, ठीक है। तो हमें यहाँ बी ग्रेड का डाल दिया है और इसके बाद डबल क्वाट्स बंद कर दिया। अब अगला कंडीशन हम लोग यहाँ पर डाल देते हैं कॉमा इफ, इसके बाद ब्रैकेट ऑन करेंगे और सेल का नाम डालेंगे F two greater than equal to, अब यहाँ हम लोग नंबर डाल देते हैं टेन, ठीक है। एफ टू हमारा बड़ा है बराबर है टेन के, तो उसका जो रिजल्ट आना चाहिए कॉमा डबल इन्वर्टस कॉमा, उसका आना चाहिए सी ग्रेड। हमने दोस्तों ये कंडीशन डाल दिया, ओके। इसके बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अब आपने यहाँ पर जितना भी ब्रैकेट को ओपन किया है तो यहाँ पर हमने तीन ब्रैकेट को ओपन किया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो आपको यहाँ पर तीन ब्रैकेट को क्लोज भी करना है, ठीक है। तो यहाँ पर एक दो तीन, मैंने तीन ब्रैकेट को क्लोज कर दिया और आपको प्रेस करना है एंटर। अब दोस्तों देखिए हमारे जो पहला बच्चा का जो रिजल्ट है वो ग्रेड कितना आया है, ए आया है। हमने जो यहाँ पर कंडीशन डाला था उस कंडीशन के हिसाब से हमारा जो पहला बच्चा का ग्रेड ए आया है। तो देखिए जो पहला बच्चा का जो ग्रेड है वो ट्वेंटी से बड़ा है और ट्वेंटी के बरा-, बराबर नहीं है, लेकिन ट्वेंटी से बड़ा है, इसलिए इसका ग्रेड कितना आया है, ए। अब चलिए इसी तरह हम लोग दूसरे बच्चे का भी निकाल लेते हैं सेम फॉर्मूला के हिसाब से। अब देखिए दोस्तों हमने दूसरे सेल में भी दूसरे बच्चे का जो फॉर्मूला है वो लिख दिया, वो सेम टू सेम जो हमने ऊपर फॉर्मूला लिखा था वही सेम टू सेम कंडीशन आपका नीचे भी रहेगा, क्योंकि सभी बच्चे के लिए जो कंडीशन है वो वही अप्लाई होगा कि जिनका भी नंबर ट्वेंटी से बड़ा या ट्वेंटी के बराबर है तो उनका ए ग्रेड आएगा, जिनका भी नंबर फिफ्टीन से बड़ा है या फिफ्टीन के बराबर है तो उनका बी ग्रेड आएगा, जिनका भी नंबर टेन से बड़ा या टेन के बराबर है तो उनका सी ग्रेड आएगा। तो इस तरह देखिए मैंने करके और तीन ब्रैकेट यहाँ पर क्लोज कर लिया। फॉर्मूला को नोट भी कर लीजिएगा अपने कॉपी में। चलिए अब इंटर प्रेस करते हैं। अब देखिए दोस्तों इस बच्चे का भी जो ग्रेड है वो हमारा ए आया है। अब दोस्तों आपके सामने कई सारे बच्चे का रिजल्ट रहेगा और सबका आपको ग्रेड निकालना होगा, तो आपको हर बार फॉर्मूला लगाने की ज़रूरत नहीं है। आपको कम से कम शुरू में दो बच्चे का फॉर्मूला यहाँ कंडीशन लगाना पड़ेगा। तो चलिए मैंने दो बच्चे का यहाँ पर देखिए कंडीशन लगा लिया है। अब इसको आपको क्या करना है, माउस से इस तरह करके आपको सेलेक्ट कर लेना। आप देख लीजिए इस तरह का सेलेक्ट हो जाएगा।
इसके बाद अब आपको यहाँ से माउस से क्लिक, राइट क्लिक करके आपको यहाँ से ड्रैग करना है, खींचते हुए नीचे तक लाना है और इसे छोड़ देना है। अब देखिए दोस्तों, हमारा जो सभी बच्चों का जो ग्रेड है वो आ चुका है। किसी का ए ग्रेड है, किसी का बी ग्रेड है, किसी का सी ग्रेड है। इस तरह करके दोस्तों हम लोग इफ फंक्शन का यूज़ करते हैं। आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम लोग देखते हैं नेक्स्ट फार्मूला की तरफ। अब दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट फार्मूला है वो है काउंट इफ का। दोस्तों इस फंक्शन की मदद से आप ये जान सकते हैं कि आपका जो डाटा आपने बनाया हुआ है उसमें अगर कोई नाम लिखा हुआ वो नाम कम से कम दो या तीन बार, बहुत बार ऐसे होता है कि आप हज़ारों स्टूडेंट का रिजल्ट बना रहे होते हैं और एक ही क्लास में चार या पाँच नाम के बच्चे होते हैं, तो उसमें कितने नाम के एक ही बच्चे हैं वो आपको ये फॉर्मूला की मदद से आप पता लगा सकते हैं। ये है काउंट इफ. या कितने बार वो नंबर्स यूज़ हुआ है उस डाटा में, उससे भी आप पता लगा सकते हैं काउंट इफ के मदद से। तो चलिए मैं सबसे पहले एक डाटा बना लेता हूँ जिससे मैं आपको बता पाऊँ कि काउंट इफ का यूज़ हम लोग कैसे करेंगे। चलिए दोस्तों, हमने एक डाटा रेडी कर लिया, हमने कुछ बच्चों का यहाँ पर नाम लिख लिया है और एक ही नाम दो दो बार है। तो हमें इसे खोजना है कि कौन सा नाम जो है वो हमारा दो बार यूज़ हुआ है। तो इसके लिए हमें जो फंक्शन चलाना होगा वो है काउंट इफ का। तो सबसे पहले हमें इक्वल टू का साइन देना है, इसके बाद हमें टाइप करना है C O U N T I F count if. इसके बाद हमें ब्रैकेट को ओपन करना है और हमें रेंज को सेलेक्ट करना है। देखिए हमारा जो पहला जो सेल है फर्स्ट में वो ई टू का है। इसके बाद सेमी कॉलन का साइन देना है और इसके बाद जो लास्ट डाटा रेंज है उससे भी सेलेक्ट कर लेते हैं ई सेवन। अब आपको यहाँ पर टाइप करना है कॉमा और इसके बाद आपको टाइप करना है डबल क्वाट्स और आपको जिस नाम को खोजना है कि कौन सा नाम कितनी बार यूज हुआ है उस नाम को आपको टाइप करना है। तो चलिए देख लेते हैं, पहले यहाँ सुमित है तो सॉरी पहले यहाँ रवि है, तो पहले हम लोग रवि को ही टाइप कर लेते हैं, R A V I Ravi हमने टाइप कर लिया। इसके बाद डबल क्वाट्स लगा के इसके बाद हम लोग ब्रैकेट को क्लोज कर लेते हैं। <clears throat> आप देख लीजिए दोस्तों फार्मूला हमारा इक्वल टू काउंट इफ, इसके बाद ई टू सेल से लेकर semi colon E seven cell तक, इसके बाद कॉमा डबल क्वाट्स, फिर रवि जो इस नाम का लड़का है जो हम लोग खोज रहे हैं कि इस डाटा में कितनी बार ये नाम यूज हुआ है, और फिर डबल क्वाट्स लगा के लास्ट में ब्रैकेट को क्लोज कर देना है और इसके बाद आपको सिंपली एंटर प्रेस करना है। अब दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगे कि इस डाटा में हमारा जो रवि नाम का जो लड़का है वो दो बार है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर बता दिया गया, रिजल्ट आ चुका है कि हमारा जो रिजल्ट है वो दो बार ये नाम यूज़ हुआ है। इसी तरह एक और बार करके देख लेते हैं। चलिए इसके बाद आपको इक्वल टू देना है C O U N T I F count if, इसके बाद आपको ब्रैकेट ओपन करना है, सेल को यहाँ सेलेक्ट कर लेना है ई टू सेमी कॉलन, इसके बाद लास्ट सेल को सेलेक्ट कर लेना है ई सेवन, इसके बाद कॉमा, और इसके बाद अब हमें टाइप करना है दूसरे बच्चे का नाम को टाइप करना है। देखिए मैं टाइप कर लेता हूँ, जैसे यहाँ पर है सुमित, तो मैं सुमित को टाइप कर लेता हूँ।
सॉरी यहाँ पर डबल कोट्स पड़ेगा सबसे पहले, ठीक है। इसके बाद सुमित, इसके बाद फिर डबल कोट्स बंद करना है और ब्रैकेट क्लोज करना है और आपको इंटर प्रेस कर देना है। देखिए ये नाम भी दो बार यूज़ हुआ है। अब दोस्तों मुझे इसी तरह आप पता लगा सकते हैं कि ये जो नाम है वो कितनी बार यूज़ हुआ। अगर मान लीजिए देखिए यहाँ पर एक अजय है और हमारा अजय नाम का जो लड़का है वो यहाँ पर एक ही है, ठीक है, और कोई यहाँ पर डबल नाम यूज़ नहीं हुआ। तो इसके लिए देखिए मैं कंडीशन लगाता हूँ equal to C O U N T count if, इसके बाद ब्रैकेट ओपन, सेल को सेलेक्ट किया, सेमी कॉलन, लास्ट सेल को सेलेक्ट किया ई सेवन, इसके बाद कॉमा, फिर डबल कोट्स ओपन किया और उसका नाम अब हम लोग लिखते हैं ए जे ए वाई अजय, और डबल कोट्स क्लोज किया और ब्रैकेट को क्लोज किया और इंटर प्रेस किया। आप देखिए यहाँ पर हमारा रिजल्ट आ गया कि जो अजय नाम का लड़का है वो एक ही है। तो इसकी मदद से आप डाटा का जो भी डबल बार नाम या नंबर्स भी यूज़ हुआ, आप नंबर्स का भी पता लगा सकते हैं। आप नंबर्स के लिए भी आपको सेम अप्लाई होगा, ठीक है। आपको डाटा को सिलेक्ट कर लेना है और फॉर्मूला वही लगेगा, ठीक है, काउंट इफ का। और इसके बाद आपको ये जो एम एस एक्सेल के द्वारा आपको पता लग जाएगा, ये बहुत आसान आसानी होगा, जिससे आपको पता लग जाएगा कि आपका जो डाटा है वो कितनी बार यूज़ हुआ है। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट फार्मूला की तरफ। अब दोस्तों जो हमारा नेक्स्ट फार्मूला है वो है सम इफ का। सम इफ जो फंक्शन है उसका दोस्तों हम लोग यूज़ करते हैं जब हमने दो किसी भी नंबर को ऐड करना हो कोई कंडीशन लगा के। मान लीजिए दोस्तों हमें कुछ खास नंबर को ऐड करना है लेकिन कुछ कंडीशन लगा के ऐड करना है, तो इस फंक्शन का हम लोग यूज़ करते हैं। तो चलिए मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ कि कैसे इसका यूज़ होगा। सबसे पहले दोस्तों देखिए मैंने यहाँ पर कुछ नंबर्स को आप मैंने यहाँ पर लिख लिया है। अब मुझे मान लीजिए इनमें से कोई दो नंबर्स को ऐड करना है जो मान लीजिए कि 50 से बड़े हैं, ठीक है, 50 से बड़े हैं उन नंबर्स को मुझे ऐड करना है। तो क्योंकि डाटा तो बहुत बड़ा रहेगा तो इसके लिए हमें यहाँ पर जो कंडीशन लगाना है वो है इक्वल टू सम इफ, इसके बाद हमें डाटा को सेलेक्ट कर लेना है। जैसे हमें देखिए यहाँ पर जो हमारा डाटा है वो है यहाँ पर आप देख सकते हैं ई एट, ठीक है। इसके बाद आपको लगाना है सेमी कॉलन का साइन और लास्ट डाटा रेंज को हमें सेलेक्ट कर लेना है ई अलेवन, ठीक है दोस्तों। इसके बाद हमें यहाँ पर लगाना है कॉमा और इसके बाद हमें यहाँ पर लगाना है डबल क्वाट्स और ग्रेटर देन, और जो भी नंबर्स 50 से बड़े हैं, हमने कंडीशन क्या लगाया है, जो भी नंबर्स 50 से बड़े हैं उन उन्हें ही हमें सिर्फ जोड़ना है, ठीक है, उन्हें ही हमें सिर्फ ऐड करना है। तो इसे डबल कोट्स लगा के और ब्रैकेट को क्लोज कर लेते हैं। एक बार आप फॉर्मूला फिर से देख लीजिए, equal sum if bracket open और डाटा रेंज हमने ई एट से लेकर ई एलेवन तक सेलेक्ट कर लिया है। और हमने सम इफ़ में क्या कंडीशन लगाया है कि जो भी नंबर्स 50 से बड़े हैं सिर्फ उनको ये जोड़ेगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग इंटर को प्रेस कर देते हैं। आप देख सकते हैं दोस्तों हमारा रिजल्ट आ चुका है। हमारा जो 50 से जो भी नंबर्स बड़ा है वो कौन-कौन है, एक 58 है और एक 56 है। बस इन दोनों को इसने कैलकुलेट किया है और इनका जो ऐड है वो हमारा आ चुका है। तो इसके लिए आप सम if function का यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि कई सारे बड़े-बड़े डाटा दिए रहेंगे जिनको आपको देखना भी बहुत मुश्किल है, तो आप सीधे कंडीशन लगा दीजिए कि, अ, 50 से बड़े हैं या 60 से बड़े हैं या 100 से बड़े हैं, इस तरह करके आप कंडीशन लगा दीजिए, सिर्फ उन्हीं को ये नंबर्स को ऐड करेगा। तो दोस्तों ये थे हमारे कुछ इंपॉर्टेंट फार्मूला जिनको आज की क्लास में हमने डिस्कस किया। दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है और कई बार ये एग्ज़ाम में, कई सारे बड़े-बड़े एग्ज़ाम में, कंप्यूटर के एग्ज़ाम में ये पूछे ही जाते हैं। ये नॉर्मल फार्मूला एक तरह का समझिए आप, ठीक है। तो दोस्तों ये आपको सारा फार्मूला आई होप आपको समझ में आ गया होगा। अगर वीडियो अगर अच्छी लगी हो हमारी तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा कंप्यूटर नॉलेज में एक्सपर्ट बनने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.